नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूँ डॉक्टर Y Rakhi और इस वक्त मैं न्यूज़ नेशन पर बैठी हूँ क्योंकि चौदह तारीख को अमावस है और ग्रहण है। तो ग्रहण पर मेरा शो अभी साढ़े बारह बजे शूट होगा। कल आप ये शो देख पाएंगे और मैं आपको टाइम बता दूंगी कि कब देख पाएंगे। मैं आपको जब तक सोचा एक बड़ी सी कहानी सुना दूँ, दो दिन से कहानी नहीं सुनाई है। शुक्राचार्य की पुत्री देवयानी और देवपुत्र बृहस्पति कच के बेटे, अ, मतलब देवगुरु बृहस्पति का जो बेटा था वो कच था, उनकी कहानी है। एक बार क्या हुआ, राक्षसों के अंदर और देवताओं में बहुत युद्ध हुआ। कभी राक्षस जीतते थे, कभी देवता जीतते थे, लेकिन एक टाइम ऐसा आया कि सिर्फ राक्षस ही जीतने लग गए और उसका कारण शुक्राचार्य जी थे, क्योंकि राक्षसों के गुरु शुक्राचार्य जी के पास, पास मृत संजीवनी विद्या थी। वो क्या करते थे, कोई भी व्यक्ति राक्षस मरता था तो मृत, मृत संजीवनी विद्या से उसको जीवित कर लेते थे। तो ऐसे तो राक्षस कभी मरते ही नहीं थे, लेकिन देवगुरु बृहस्पति के पास ये विद्या नहीं थी। अब देवगुरु बृहस्पति ने सोचा कि विद्या किसी भी तरह सीखनी पड़ेगी, लेकिन शुक्राचार्य जी मुझे तो सिखाएंगे नहीं। तो उन्होंने अपने बेटे से कहा कि तुम जाकर उनका शिष्य बन जाओ और उनसे जाकर ये विद्या सीख लो। उसने कहा पिताजी लेकिन वो मुझे विद्या क्यों सिखाएंगे? तो उन्होंने कहा वो सिखाएंगे, उनकी एक बहुत सुंदर बेटी है देवयानी, उसका मन अपनी ओर आकर्षित कर लो तो वो तुमसे प्यार करने लगेगी और वो अपने पिता को जो कहेगी वो ज़रूर सिखाएंगे। मतलब इंसान ही नहीं, देवी देवता भी छल करते हैं। अब कच वहाँ गया, उसने शुक्राचार्य जी को प्रणाम किया, उनका शिष्य बन गया, उनके साथ रहने लगा, उनसे बहुत सी विद्याएं सीखने लगा, लेकिन उसका मन तो सिर्फ मृत संजीवनी विद्या सीखने का था। इस बीच में देवयानी ने उनके बेटे कच को देखा जो बहुत सुंदर था, मनमोहक था, वो उसकी ओर आकर्षित हो गई और उस पर ध्यान देने लगी। जब राक्षसों को ये पता चला कि जो है देव शुक्राचार्य जी से देव गुरु बृहस्पति का बेटा विद्या सीख रहा है, वो समझ गए कि ये क्यों आया है। उन्होंने सोचा षड्यंत्र कर कर इसे मार दो। उन्होंने षड्यंत्र कर कर उसे मार भी दिया, लेकिन बेटी के मुँह में जो है पिता आ गए, वो रोने लग गए देवयानी और बोली मैं इसे प्यार करती हूँ और शादी करना चाहती हूँ, आप इसे देव मृत संजीवनी विद्या से जीवित कर दीजिए। तो शुक्राचार्य जी ने वैसे ही किया, जीवित कर दिया। वो फिर से विद्या सीखने लगा। अब राक्षसों को और भी गुस्सा आया। राक्षसों ने कहा ये तो बिल्कुल गलत बात है। राक्षसों ने षड्यंत्र कर कर उसे फिर से मार दिया। अब की बार मारा तो फिर से पुत्री रोने लगी। पुत्री मोह के अंदर रोते रोते उसने बोला अपने पिता शुक्राचार्य जी से कि मैं उसे विवाह करना चाहती हूँ, आप उसे जीवित कीजिए। फिर से मृत संजीवनी विद्या से उसे जीवित कर दिया गया। इस बार राक्षसों को पता चला तो राक्षसों को और गुस्सा आया और उन्होंने सोचा कि कुछ दिन इसे जीवित रहने देते हैं और इसके बाद इसे मार देंगे और मारकर इसकी लाश को भी जला देंगे। और उन्होंने ऐसा ही किया। उसे ना केवल मारा बल्कि उसकी लाश को तीसरी बार जला भी दिया और उसकी राख को चाय के अंदर मिलाकर, मतलब किसी भी दिव्य, कोई भी ऐसी खाने पीने की चीज़ के अंदर मिलाकर शुक्राचार्य जी को उसने, उन्होंने वो पिला दी। बेटी रोती हुई आई, कहीं नहीं मिल रहा, कहीं नहीं मिल रहा, कच कहीं नहीं मिल रहा, उसे ढूंढो। तो उन्होंने अपनी अंतर या अपनी विद्या से उसे मृत संजीवनी विद्या से जहाँ भी है जीवित किया तो उनके पेट से आवाज़ आई कच की। तो उन्होंने कहा, ये तो मैं बड़ी मुसीबत में फंस गया, अगर मैं इसे जीवित करता हूँ तो मैं खुद मर जाऊँगा, अगर मैं इसे जीवित नहीं करता तो मेरी बेटी मर जाएगी। खैर, उन्होंने अपने पेट के अंदर ही उसे मृत संजीवनी विद्या सिखा दी कि अगर वो उनका पेट फाड़ कर बाहर आए तो शुक्राचार्य जी को ज़िंदा कर दे। और कच ने ऐसा ही किया, पेट फाड़ कर बाहर आया और उसने शुक्राचार्य जी को जीवित कर दिया। शुक्राचार्य जी फिर जीवित हो गए। अब शुक्राचार्य जी ने कहा, बहुत हो गया, मेरी बेटी तुमसे प्यार करती है और विवाह करना चाहती है, इससे विवाह कर लो। तो उन्होंने कहा, ये तो हो ही नहीं सकता, मैं तो यहाँ मृत संजीवनी विद्या सीखने आया था, वो मैंने सीख ली है और मैं अब आपसे विवाह नहीं कर सकता, और वैसे भी अब ये मेरी बहन है, क्योंकि शुक्राचार्य जी मैं आपके पुत्र की तरह आपके पेट से निकला हूँ और आपने मुझे पुत्र की तरह कई बार जीवित किया है, तो ये मेरी बहन हो गई। इस पर देवयानी को बहुत गुस्सा आया और उसने श्राप दे दिया कि तुम इस विद्या का, मृत संजीवनी विद्या का प्रयोग कभी नहीं कर पाओगे और यहाँ से जाती तुम इस विद्या को भूल जाओगे। तो सब कुछ बेकार हो गया। लेकिन इस पर कच ने भी उन्हें श्राप दे दिया कि तुम्हारी जिस राजा से शादी होगी तुम उसके साथ कभी खुश नहीं रहोगे और उसका करेक्टर अच्छा नहीं होगा। हम भी तो ज़िंदगी में ऐसा ही करते हैं ना, हम अपनों से दूर हो जाते हैं, गुस्से में उन्हें गालियाँ देते हैं, उनका बुरा चाहते हैं, उनको बुरा बोलते हैं, कई गलत काम कर देते हैं। लेकिन एक बात बोलूँ दोस्तों, कोई आपको शायद पसंद ना हो, पर किसी से दुआ सलाम और रिश्ता कभी ख़त्म मत करना, क्योंकि एक बात हमेशा याद रखना, पानी चाहे कितना भी गंदा हो, प्यास बुझाने के काम आए ना आए, लेकिन आग बुझाने के काम आता है। कोई भी रिश्ता किसी भी वक्त काम आ सकता है। हम संसार में रिश्तों को छोड़कर नहीं जी सकते और छल का जवाब हमेशा छल से ही मिलता है। अगर आपकी ज़िंदगी में बार बार आपको धोखा मिल रहा है तो ये मानकर चलिए कि आप भी किसी को धोखा तो दे रहे हैं। कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर लिखिएगा और कैसी लगी आज की कहानी बताइएगा। जय माता दी।